गर्मा गर्म मौंग दाल ओड़े के सबजी बनाना बताएंगे हैलो माई यूटूब फेमिली कैसे हैं आप सब आई होके अब लोग अच्छे होंगे आयान रेस्पी में बहुत-बहुत सुवागत है तो चलिए रेस्पी स्टार्ट करते हैं यहां पे हमने मौंग दाल लिया है जो भिगा के रखा था आदा गंटे के लिए और अच्छी तरीके से भीग गया है इसे हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे सबसे पहले पेस्ट तैयार करेंगे तो देख सकते हैं यहां पे हमने पीस के रेडी कर लिया है दाल को और थोड़ा दरत रहा ही पीसा है इस तरह से देख सकते हैं आप लोग को भी दिख रहा होगा तो यहां पे हम डालेंगे कांडा दो छोटे साइज उनने काटके रखा था यहां पे डाल लेंगे कुछ हरी मिर्च और यहां पे कुछ मसाले डालेंगे धनिया पाउडर एक चमच जादा नहीं एर करना है मिर्ची पाउडर हाप चमच गरम मसाला पाउडर हाप चमच थोड़ा सा हल्दी पाउडर कलर के लि यहां पर यहां पर मिक्स कर देंगे जाय तो आप अपने टेश के साफ से एड कर सकते हैं यहां पर मिलाएंगे सारी मसाली को और नमक के साथ इस तरह से और यह मिलाकर हो गया है दरदरा थोड़ा पीसेंगे दाल तो बहुत अच्छा खाने में भी लगता है यह मिक्स हो गया है अब इसे हम फ्राइ करेंगे और तेल भी अमने डाल दिया है यहाँ पर पकोड़े छानने के लिए तो देल अभी गरम नहीं हुआ है थोड़ा चेक कर लेते हैं डाल कर अभी गरम नहीं हुआ इस तरह से बनाएंगे तो आपकी सबजी बहुती टेस्टी बनेगे और इतना तारीफ करेंगे सब लोग कि यहां गरम हो चुका है इसमें हम चम्मत की मलच से डाल देंगे इस तरह से पकोड़िया आप चाहे ज्यादा तेल में पी फ्राइग कर सकते हैं पर मैं अभी यहां पी कम तेल ले यूज कर रहे हूं यह कम तेल में भी हो जाता है और तेल भी वेश्ट नहीं होता है जब यह हलका व्राउंड हो जाए नीचेद की साइस से तब इसे चम्मच लगाएंगे करको ओखने जगा झाल एको जड़ा词 कर दो जब कर रहा है कर दो मालग फँलार कि यहा है चले यह राओ इसट इस हाए कि भूबच दो दो यह है तो इसे अब हम पल्टीर कर देंगे आ एतके पकर उसी नुजब भी चकたप़ ढ़ हमाला पुश में स्ओभा सक्छों हमाल, प्रदव शवद हम्रू शवद जस रॉख şuور हमाला ुश, व्यौटُ सुटिए तोड़ा सा और ब्राउन करेंगे प्राइब करें प्राइब करें प्राइब हो चुके हैं अब हम इसे प्लेट में निकालेंगे तेल बज गया था और यहां पर डालेंगे अदर गलेशू पेक और यहां पर हमने डाल दिया है धनिया पौडर मेची पौडर गरम मसाला परदी पौडर और यह भूनकर भी हो गया है अब इसमें डालेंगे मसाले यहां पर डालेंगे स्वाद अनुसा नमक हमने पपोड़ी में भी डाला था तो आप अपने हिसाथ से जरूर डालें इसमें और देख सकते हैं कितना बड़ी हाद कलर आया है इसे दूमिया धग कर पकाएंगे नसाले को यहां पर हम चेक करेंगे डेकन हटा कर और देखेंगे यह देख सकते हैं कितना अच्छा खुसभू भी आ रहा है और अच्छे मसाले भी भून गये हैं हमारे और पहले से भी भूनके रखा था हमने जो मसाले हमने कांदा टमाटर और मिर्ची पीसा था वो हमने थोड़ा तेल में भूनली आ था पहले तो आभ हमें ज्यादा भूनने की जरुर नहीं है इसमें डालेंगे हम यह पकॉड़ी जो मने तलके रखा था बहुत ही वेतिरीन सब्दी बनती है एक बार आप भी जरो ट्राइ करिए और ये रेस्पी देखिए इस तरह से हमें मिला देना है इस तरह से हमने पानी भी इसमें एड़ किया है आप अपने हिसाब से गाड़ा कम जादा कर सकते हैं और इसे हम धक कर पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए तो यहाँ पर चिक चलेंगे चार मिनट हो चुका गेस बंद करेंगे और ये देखिए हमारी ये सबजी रेडी हो गया है बनकर कितना टेश्टी लग रहे हैं और तेल भी बहुत ही अलग हो गया है इसे मैं निकाल की दिखाऊंगे मूंग दाल की सबजी गर्मा गरम रोटी नान चावल प्राठाय के साथ सेर्फ करिए और हमारे चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब शेर जरूर करिए और सपोर्ट करिए ठैंक यू माई यूटू फैमिली कल दिए जाल की जाएंगे